नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के BA प्लेटफॉर्म पर। व्यक्तित्व विकास और चरित्र निर्माण BA, B.Sc, BCom के सभी 3rd ईयर वाले छात्रों के लिए Foundation Course के अंतर्गत एक अच्छा सब्जेक्ट है। और इस सब्जेक्ट में अच्छा ये भी है कि मैक्सिमम 99% यूनिवर्सिटियों में इसे ऑब्जेक्टिव रूप में पूछा जाता है, ना कि सब्जेक्टिव रूप में। जी हाँ, मैं उनका मना नहीं कर रहा हूं जिन यूनिवर्सिटियों में इसे सब्जेक्टिव रूप में भी पूछा जाता है, लेकिन फिलहाल दोस्तों मेरे पास में जो कमेंट आई आप लोगों की वो एमसीक्यू फॉर्मेट में क्लासेस लेने की आई थी, इसलिए Foundation Course के सभी सब्जेक्ट की मैं एमसीक्यू फॉर्मेट में ही सभी क्लासेस अभी ले रहा हूं। तो व्यक्तित्व विकास वाली जो सीरीज थी दोस्तों, इसमें हम अभी तक जो है 5 पार्ट इसके कंप्लीट कर चुके थे। आज हम इसके छठे पार्ट पर डिस्कस करने जा रहे हैं। हर पार्ट में हम तीस-तीस क्वेश्चनों को लेते हैं, उनको भली भांति समझते हुए जो है इस, अ, सभी प्रश्नों को कंप्लीट करने का प्रयास करते हैं, ताकि लॉन्ग टाइम के लिए आपको रिमेंबर रहे, याद बने रहे। इसलिए बीच-बीच में हम कुछ इसके एग्जाम्पल भी लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं टॉप 250 एमसीक्यू क्वेश्चनों वाली इस यात्रा को। और चूंकि बीच में हमने इसको 4-5 दिन के लिए इसलिए स्टॉप किया था क्योंकि अभी अभी दोस्तों दो यूनिवर्सिटी के 3rd ईयर के एग्जाम हुए हैं, तो उन छात्रों को कहीं ऐसा ना लगे कि, अ, हमारी क्लास मतलब एग्जाम होने के बाद में आप क्लास ले रहे हैं, बाकी सिर्फ दो यूनिवर्सिटी के अभी एग्जाम हुए, बाकी की अभी एग्जाम होने बाकी है, तो वो सभी स्टूडेंट जो है अपने सिलेबस को यहाँ से कवर कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों प्लेलिस्ट को एक बार जरूर विजिट कीजिएगा, आपके काम के सभी विषय निःशुल्क रूप से लेक्चर और नोट्स दोनों ही जो है प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। जाइएगा जरूर, आपको आपके सब्जेक्ट आसानी से मिल जाएंगे। ये सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं प्रारंभ से ही आपको बताते आ रहा हूं कि फर्स्ट यूनिट को हम पार्ट 1 और 2 में फिनिश कर चुके हैं। यूनिट 2 को जो है हमने पार्ट 3 और 4 में कंप्लीट किया है और यूनिट 3 अब हम स्टार्ट कर चुके हैं जिसमें पार्ट 5 हो चुका है। आज हम पार्ट 6 पर डिस्कस कर रहे हैं। इसी तरह से इसके 2 पार्ट और आने बाकी है, मतलब लेक्चर नंबर 7 और लेक्चर नंबर 8 हम कंटिन्यू करेंगे, लेकर के आएंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों आज का नया जो, अ, सब्जेक्ट है हमारा, टॉपिक है हमारा, उसका हम, अ, पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन होगा आज का कि योग का जन्मदाता देश कौन है, अर्थात कि योग की शुरुआत किस देश से मानी जाती है, अमेरिका से, भारत से, जापान से या फिर चीन से। तो दोस्तों आप बहुत ही आसानी से इसका आंसर राइट लगा सकते हैं कि योग की जो शुरुआत है वो भारत से मानी जाती है, जहां की पतंजलि, महर्षि पतंजलि ने लगभग 5000 साल पहले योग की शुरुआत कर चुके थे, कर दी थी, ठीक है ना। तो पहले योग की उत्पत्ति जो है सबसे पहले भारत में ही मानी जाती है, भारत में ही हुई है और इसके बाद में योग दुनिया में फैला हुआ, दुनिया में लोकप्रिय हुआ है। क्लियर है। और इसी को लेकर के 21 जून को हम योग, अंतरराष्ट्रीय योग दिवस के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। आइए अगला प्रश्न लेते हैं। भारतीय दार्शनिक परंपरा के कितने भाग हैं? भाग पूछा गया है कि भारतीय दर्शन परंपरा के या दार्शनिक परंपरा के या भारतीय दर्शन में कितने भाग बताए गए हैं।
कितने भाग है? चार है, तीन है, दो है या पाँच है? तो दोस्तों भारतीय भारतीय जो दर्शन है या भारतीय दार्शनिक परंपरा है उसमें मुख्य रूप से दो भागों की बात की गई है। दो कौन कौन से? एक भाग होता है नास्तिक का और एक होता है आस्तिक का। नाम तो आपने कई बार सुना होगा, लेकिन क्या आप में से कोई बता सकता है कि नास्तिक की परिभाषा क्या है और आस्तिक की परिभाषा क्या है? दोस्तों अगर मैं इनको एक एक लाइन में क्लियरिफाई करने का प्रयास करूँ तो मैं बिल्कुल इस प्रकार कह सकता हूँ कि आस्तिक वो लोग होते हैं या वो दर्शन होता है या वे व्यक्ति हो सकते हैं जो वेदों में विश्वास करते हैं और वो सभी नास्तिक कहलाते हैं जिनका वेदों में विश्वास नहीं है। क्लियर है? तो दोस्तों वेदों पर विश्वास करने वाले प्रत्येक दर्शन को हम जो है आस्तिक दर्शन के रूप में जानते हैं। वहीं वेदों में विश्वास ना रखने वाले जो दर्शन है उनको हम नास्तिक दर्शन के रूप में जानते हैं। नास्तिक दर्शन के बहुत अच्छे उदाहरण हैं चार्वाक दर्शन, जैन दर्शन और बौद्ध दर्शन। क्लियर है? आइए अगले प्रश्न पर मूव करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से नास्तिक दर्शन कौन-कौन से हैं? क्या बौद्ध दर्शन नास्तिक है या चार्वाक दर्शन नास्तिक है या जैन दर्शन नास्तिक है? तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि तीनों ही नास्तिक दर्शन के बहुत प्यारे उदाहरण हैं, इसलिए ऑप्शन डी हमारा सही होगा। उपर्युक्त सभी अर्थात कि तीनों ही दर्शन नास्तिक दर्शन के बहुत प्यारे उदाहरण हैं। दोस्तों बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन के बारे में आपको भली भांति पता होगा, बहुत कुछ जानते होंगे, नहीं भी पता होगा तो चिंता ना करें, सेशन में हम उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। लेकिन चार्वाक पर हम अभी अभी मैं आपको कुछ डिस्क्रिप्शन के माध्यम से कुछ कंटेंट दे दूँ ताकि आपका आपका कंफ्यूजन जो है खत्म हो जाए। दरअसल मैंने बौद्ध और जैन दर्शन में पहले से ज्ञान की इसलिए चर्चा की है क्योंकि जैन दर्शन और बौद्ध दर्शन को आप जो है क्लास टेंथ क्लास से ही पढ़ते हुए आए और कई बार आपने इनके बारे में पढ़ा हुआ है, तो संभवतः इसके बारे में आपको कई बार का जानकारी होगी। लेकिन चार्वाक दर्शन का जो मत है कहीं ना कहीं बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन से भी मैच होता है इस मामले में, और इसी कारण से इसको भी नास्तिक दर्शन कहा गया है, ठीक है ना। तो चार्वाक जो मत है या जो दर्शन है यह जीव, जीव और शरीर, जीव मतलब कि आत्मा, आत्मा और शरीर को ये अलग अलग नहीं मानते हैं, बल्कि शरीर ही जीव है या आत्मा है। इनके अनुसार जो शरीर है वही जीव भी है और वही आत्मा भी वही है, और इसी का परिणाम है कि जब शरीर का विनाश होता है तो आत्मा का भी विनाश हो जाता है। तो शरीर में जो चार या पाँच महाभूतों की बात की गई है उनसे उनके समाधान चैतन्य का कारण होते हैं। मतलब कि जो महाभूत है, कौन से पाँच महाभूत है कमेंट करके आप लोग मुझे बताइएगा, बताएँगे। कल वाले सेशन में मैंने आपको, मतलब इससे पहले वाले सेशन में, चूँकि वैसे चार पाँच दिन का गैप हो चुका है, लेकिन इससे पहले वाले सेशन में मैंने पाँच महाभूतों की चर्चा की थी जिनसे मिलकर के हमारे शरीर का निर्माण हुआ है, इस पूरी सृष्टि का निर्माण हुआ है। तो उन्हीं पाँच महाभूतों को इन्होंने आधार बनाया और कहा कि उन्हीं पाँच महाभूतों के कारण ही ये जो शरीर होता है ये चैतन्य अवस्था में रहता है। क्लियर है? ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, मन के अंगों को कितने भागों में बांटा गया है? तो पिछले सेशन में भी मैंने आपको इस बारे में डिस्कस किया था कि मन को हमने तीन भागों में जो है विखंडित या विभाजित किया है। मतलब मन के तीन भाग होते हैं। पहला भाग होता है मूल प्रवृत्ति, मन की जो मूल प्रवृत्ति होती है। दूसरा भाग हम कह सकते हैं मन में जो अहम होता है। तीसरा भाग होता है उस मन का विवेक या परम अहम। परम अहम, अहम गलत चीज है, परम अहम गलत नहीं है, क्योंकि जहाँ परम अहम होता है वहाँ विवेक होता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर पाँच है, गीता में भक्ति का मार्ग किसको बताया गया था? किसको मतलब कि कृष्ण के द्वारा अर्जुन को नहीं, वो वाली बात नहीं, बल्कि गीता में, भगवत गीता में भक्ति का मार्ग किसे बताया गया है? मतलब कौन से मार्ग को भक्ति का मार्ग बताया गया है? क्या कर्म को भक्ति का मार्ग बताया गया है, या भक्ति को ही भक्ति का मार्ग बताया, या ज्ञान को भक्ति का मार्ग बताया, या फिर ऑप्शन डी है सभी को। तो एग्जैक्टली गीता में, श्रीमद् भागवत गीता में भक्ति का कर्म, भक्ति और ज्ञान तीनों को ही भक्ति का बहुत ही परम शुद्ध मार्ग बताया गया था। चलिए, इसलिए ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पर मूव करेंगे। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, सांख्य में कितने तत्वों का समावेश है? सांख्य में, सांख्य में कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिनको याद रखना बहुत आसान होता है और कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिनके ऑप्शनों को याद रखना थोड़ा सा मुश्किल होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि असंभव होता है, थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन वो थोड़ा सा मुश्किल भी क्यों होता है उसका भी मैंने आपको कई बार कारण बताया है कि बार बार रिवीजन ना लगाने के कारण या कुछ शब्द जो होते हैं बार बार हमारी जुबान पर ना आने के कारण ही वो हमें हमेशा अनजान से लगे रहते हैं। अगर आप बार बार रिविजन लगाते हैं या इन शब्दों को सिर्फ के साथ बार बार प्रैक्टिस करते हैं ना, तो कोई भी शब्द आपके लिए अनजान नहीं रहेगा और हर, हर शब्द, चाहे कोई सा भी टॉपिक हो, कोई सा भी सब्जेक्ट हो, अपने आप इजी लगने लगेंगे। तो सांख्य पूछा गया कि सांख्य में कितने तत्वों का समावेश है। आपने योग पढ़ा होगा कई बार, जो भक्ति रिलेटेड, भक्ति से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट है आपके सबको पढ़ा होगा, हिंदी कई बार पढ़ा होगा, लेकिन और सांख्य को भी एग्जैक्टली कई बार पढ़ा होगा, लेकिन आप आसानी से नहीं बता सकते कि सांख्य के कितने तत्वों का, सांख्य में जो है कितने तत्वों का समावेश किया गया है। दरअसल सांख्य क्या होता है ये भी अभी तक आपको बेसिस में डिस्कस करेंगे हम लोग, डिटेल में भी बात करेंगे क्योंकि योग दर्शन पढ़ रहे हैं, निश्चिंत रहे आप लोग। तो कितने तत्वों का समावेश इसमें दोस्तों बताया जाता है, तो याद रखिएगा सांख्य में 25 तत्वों का समावेश बताया गया है। 25 तत्व बेसिकली सांख्य में 24 तत्वों का समावेश है, लेकिन मैं बता दूँ कि उस उन 24 तत्वों में अगर हम पुरुष को भी शामिल कर दे तो उस पुरुष वाले तत्व को मिलाकर के पूरी सृष्टि में जो है 25 तत्वों से पूरी सृष्टि का ये निर्माण बताया गया है। तो इसी कारण से इसको सांख्य दर्शन कहा जाता है। याद रखिएगा सांख्य दर्शन क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसमें 25 तत्वों का समावेश है पुरुष सहित। याद रखिएगा पुरुष सहित इसमें 25 तत्वों का समावेश है। डिस्क्रिप्शन के माध्यम से भी आप लोग जो है अच्छे से बाद में रिवीजन लगा पाएँगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर सात है, कि आत्मा की कितनी अवस्थाएं होती है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ज्ञान भी आपको इसके बारे में होना चाहिए कि जो हमारी आत्मा है, जो हमारा मन है, जो हमारी चेतना है, इसकी अवस्थाएं कितनी होती हैं। जीरो अवस्था होती है, दो होती है, तीन होती है या फिर चार अवस्थाएं होती है। याद रखिएगा आत्मा की भी कुछ अवस्थाएं होती है, अलग अलग अवस्था में होता है। कैसे, तो जरा सुनिएगा। अभी आप लोग क्लास देख रहे हैं, किस प्रकार कौन सी अवस्था में हो आप, और जब आप रात में सो जाते हो, गहरी निद्रा में होते हो तो कौन सी अवस्था में होते हो, और जब सुबह सुबह उठते हो, किसी ने बोल दिया कि यार आज सुबह चार बजे उठना है या पांच बजे उठना है और ठोकरे खाते हुए आगे बढ़ते हो, तो उस वक्त कौन सी अवस्था में होते हो। और जब अगर आपको मेडिटेशन का शौक है, ध्यान लगाने का शौक है और आप गहरी सोच में चले जाते हो, ध्यान में चले जाते हो, तो उस वक्त आपकी आत्मा किस अवस्था में होती है। याद रखिएगा, इस एग्जाम्पल के माध्यम से आप समझ सकते हो कि आत्मा की कितनी अवस्थाएं होती है। दो चार अवस्थाएं आत्मा की बताई गई है। कौन कौन सी चार अवस्थाएं बताई गई है, तो चारों अवस्थाओं के नाम आप लोग याद रख लीजिएगा, जागृत, स्वप्न, सुषुप्त और तुरीय। ठीक है ना। तो जागृत अवस्था शब्दों से ही, शब्दों के माध्यम से आप लोग समझ सकते हैं मन की अवस्थाओं को। जागृत अवस्था, ठीक है ना, स्वप्न अवस्था और सुषुप्त अवस्था। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है तुरीय अवस्था। जो आत्मा तुरीय अवस्था को प्राप्त कर ले, समझ जाइए वो ब्रह्म में लीन होने के बिल्कुल नजदीक पहुंच चुका है। और ये तुरीय अवस्था उसे ज्ञान, माफ कीजिएगा, योग के माध्यम से ही प्राप्त हो सकती है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। राजयोग के कितने अंग बताए गए हैं? राजयोग के, जो आज सबसे ज्यादा प्रसिद्ध योग है, राजयोग के कितने अंग हैं? तो दोस्तों राजयोग के आठ अंग बताए गए हैं। कितने अंग? आठ अंग बताए गए। आठों अंगों के नाम यहां पर है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान और सबसे आखिरी में आता है समाधि। तो याद रखिएगा कहां से स्टार्ट होगा ये, तो यम से स्टार्ट होकर के समा, है ना, यम से स्टार्ट होकर के इस राजयोग की जो अंतिम योग होता है वो कौन सा होता है? समाधि। ठीक है ना। तो यम पूरा क्रम से चलता है, यम है ना, उसके बाद नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान, उसके लास्ट में क्या आई? समाधि। वो समाधि वह ध्यान, वह अवस्था होती है योग की जिसमें वह ईश्वर को प्राप्त कर लेता है। क्लियर? अगला प्रश्न लेते हैं। विष्णु पुराण में भक्ति के कितने प्रकार बताए गए हैं? भक्ति के कितने प्रकार विष्णु पुराण में? आठ, और रिपीट हो चुका है, इट्स ओके, नौ, इकसठ या सोलह। तो कितने पार्ट बताए गए हैं विष्णु पुराण में? नौ पार्ट, नौ प्रकार बताए गए हैं, माफ कीजिएगा। भक्ति के विष्णु पुराण में और श्रीमद् भागवत गीता में भक्ति के जो है नौ प्रकार बताए गए हैं और नौ ही प्रकारों के यहां पर आपके सामने नाम है। खाली आप इन नामों को आठ आठ दस दस बार अच्छे से ध्यान से कॉन्सेंट्रेट होकर के अगर सिर्फ पढ़ भी लोगे ना तो एग्जाम में आपको धोखा नहीं होगा, आसानी से आप लोग जो है वहां टिक लगा पाओगे। ये सारे वर्ड याद हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन अगर आप एकाग्र होकर के इन वर्डों को अगर समझ ले, समझते हुए अगर अच्छे से पढ़ लेते हो तो याद रखिएगा एग्जाम टाइम पे ये अपने आप आपको याद आ जाएंगे और गलत ऑप्शन टिक करने से आपको यही जो रिमेंबरिंग हुआ जो आप याद करोगे ये बचा ले जाएगा, आपको गलत टिक नहीं लगाने देंगे, ठीक है ना। तो इसमें जो नौ प्रकार बताए गए हैं भक्ति कौन कौन है? श्रवण, कीर्तन, स्मरण, सबकी व्याख्या भी लिखी हुई है हर एक की, कि श्रवण का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। आ, लोक कथाएं सुनना या भक्ति गीत या भक्ति कथाओं को सुनना, कीर्तन, स्मरण, पाद सेवा, अर्चना, वंदना, दास्य, सख्य या फिर आत्मनिवेदन। इस प्रकार से कुल मिलाकर के नौ प्रकार भक्ति के बताए गए। कहां कहां पर? विष्णु पुराण और श्रीमद् भागवत गीता में, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, निम्न में से ध्यान के कितने प्रकार बताए गए हैं? निम्न ध्यान के कितने प्रकार है भाई? निर्गुण ध्यान है क्या, सगुण ध्यान है, या आ और बा दोनों सही है, या उपर्युक्त में से कोई नहीं? तो आप बहुत आसानी से कॉमन सेंस वाला प्रश्न है। ध्यान के जो प्रकार है निर्गुण भी है और सगुण भी है, इसलिए ऑप्शन सा हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न लेंगे, पतंजलि के अनुसार ज्ञान का वास्तविक स्रोत क्या है? पतंजलि ने, महर्षि पतंजलि ने ज्ञान का वास्तविक स्रोत मतलब कहां से ज्ञान कहां से आता है? शरीर से, आत्मा से, आ और बा दोनों से, या कहीं से नहीं? तो दोस्तों याद रखिएगा पतंजलि के अनुसार तो क्या हर एक जिसने भी योग की परिभाषा दी है, ज्ञान की परिभाषा दी है, हर एक के अनुसार ज्ञान की उत्पत्ति शरीर से नहीं बल्कि ये डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप से आत्मा से ज्ञान की प्राप्ति होती है, ना कि शरीर से, ठीक है। अगला प्रश्न लेते हैं, किसे शक्तिचालिनी क्रिया के नाम से भी जाना, शक्तिचालिनी क्रिया, शक्तिचालिनी, और ये शक्तिचालिनी क्रिया कौन सी? ये मोटर वाहन में यूज होने वाली शक्ति वाहिनी नहीं है, बल्कि ये क्रिया हमारे शारीरिक रूप से संबंधित है, हमारे योग से संबंधित है। तो शरीर, शारीरिक रूप, शारीरिक रूप से संबंधित शक्तिचालिनी क्रिया, शक्तिचालिनी क्रिया को हम क्या कहते हैं? क्या कपालभाति क्रिया कहते हैं, या फिर बस्ती क्रिया कहते हैं, नेति क्रिया कहते हैं, या नोली क्रिया कहते हैं? याद रखिएगा शक्ति चालिनी क्रिया मतलब जो शरीर को एनर्जी से भर दे, शरीर को शुद्ध करते हुए शरीर में एक्स्ट्रा एनर्जी उत्पन्न कर दे, वह क्रिया होती है नोली क्रिया। तो ये होती क्या है दोस्तों, ये मैंने आ, आपके सामने एक चित्र भी है और ये इसकी पूरी जो है डिस्क्रिप्शन भी है। दरअसल इसमें इसके माध्यम से जो पेट की मांसपेशियां होती है उनकी सफाई की जाती है, उनकी मालिश की जाती है और इसकी विशेष प्रक्रिया होती है। डिस्क्रिप्शन को पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा डिस्क्रिप्शन से, है ना, डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ डाउनलोड करके एक एक बार इसका रिवीजन जरूर लगाइएगा, आपको पूरा सब कुछ है ना पूरा विस्तार से समझ आएगा, क्योंकि एक एक चीज को मैं अगर यहाँ एक्सप्लेन करने बैठूंगा तो संभवतः सेशन जरूर से ज्यादा लंबा चला जाएगा और मैं नहीं चाहता हूं कि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला सेशन है और मात्र तीस क्वेश्चन वाला है तो लंबा जाए, जरूरत नहीं है इसकी। अगला प्रश्न लेते हैं, एकाग्रता को बढ़ाने के लिए निम्न में से सबसे अच्छा योग कौन सा है? एकाग्रता बढ़ाने के लिए जिसकी सबसे ज्यादा जरूरत किसको है भाई? आप लोगों को है।
एकाग्रता बढ़ाना चाहते हो ना तो सबसे सबसे बेहतर चीज हर कोई आपको यही एडवाइस देगा, योग करना चाहिए, ठीक है ना, योग करना चाहिए एकाग्रता बढ़ाने के लिए। तो एकाग्रता बढ़ाने के लिए योग तो करना चाहिए, लेकिन योग तो कई प्रकार के हैं, तो उसमें से भी कौन सा योग करना चाहिए? तो एकाग्रता के लिए क्या राजयोग, ज्ञान योग, भक्ति योग, कौन सा योग सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है? तो याद रखिएगा राजयोग। कौन सा? राजयोग एकाग्रता बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। राजयोग, राजयोग अगर संक्षेप में हम बात करें राजयोग की, तो ये मन और शरीर को नियंत्रण में रखने का सबसे प्यारा साधन है ध्यान। और ये जो क्या करता है, ये हमारे मन और शरीर दोनों को ही ऊर्जावान रखता है। शरीर को तो ऊर्जावान रखेगा, उसको एक्स्ट्रा एनर्जी देगा। इसके अलावा मन जो हमारा दिमाग मस्तिष्क होता है ना, इसको भी कई प्रकार के झंझटों से दूर रखता है, नियंत्रण रखता है मस्तिष्क पे। इस तरह से हमारा मन और मस्तिष्क दोनों ही, मन मस्तिष्क के साथ शरीर भी जो है हमारा ऊर्जावान रहता है और ये ध्यान केंद्रित करने में हमारी मदद करता है। कौन सा? राजयोग, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, वह आसन जो खाना खाने के बाद भी किया जा सकता हो। अभी तक आपने कई सारे योग सुने, कई सारे आसनों के बारे में सुना है, लेकिन सारे आसन भूखे पेट करने की सलाह दी जाती है दोस्त, लेकिन एक ही आसन ऐसा है जिसे खाना खाने के तुरंत बाद भी आप कर सकते हो। कौन सा आसन है? हलासन है, शीर्षासन है, आ और बा, या वज्रासन है। याद रखिएगा वज्रासन। कौन सा है? वज्रासन। कैसे किया जाता है? बहुत प्यारी मुद्रा है। सिर्फ इस प्रकार से जिस पर पिक्चर में आप देख पा रहे हैं ना, इस प्रकार से अपने घुटनों को मोड़कर पैर की तलियों को दबाते हुए बैठना है आपको, ठीक है ना। ये ब-, इसको हम वज्रासन कहते हैं। ये वज्रासन को आप खाने, खाने के तुरंत बाद भी आप इसको कर सकते हैं। क्लियर है? इससे क्या होता है कि जो हम भोजन करते हैं वो भोजन जो है हमारे डाइजेस्ट सिस्टम में जाने के बाद में सही सही तरीके से सही मायने में डाइजेस्ट होना प्रारंभ हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न नंबर 15 है, बस्ती क्रिया के कितने प्रकार है? बस्ती क्रिया को हम पहले भी बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, इसी एमसीक्यू सीरीज में ही पूरे विस्तार से डिस्कस कर चुके हैं। उम्मीद करता हूं आप सीरीज को लेक्चर नंबर 1 से, अ, जो है, अ, अटेंड करते आ रहे हैं, तो आगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो अब मैं थोड़ा सा जिस पर पहले डिस्कस कर चुके हैं ना, उस पर हम थोड़ा सा शॉर्ट में बोलते हुए आगे निकल जाएंगे ताकि अनावश्यक रूप से समय ना जाए। चलिए बस्ता, बस्ती क्रिया के प्रकार कितने बताए गए थे? 2, 3, 5 या फिर 1। तो बस्ती क्रिया के कितने प्रकार थे दोस्तों? 2 प्रकार बस्ती क्रिया के बताए गए थे और मैंने बताया आपको कि पूरे विस्तार से मैंने इस पर डिस्कस किया है। बस्ती के कौन कौन से 2 प्रकार है, स्थायी और अस्थायी, मैंने इसको डिस्कस किया है। नहीं चाहते हो लेक्चर देखना कोई बात नहीं, लेकिन गूगल पे जरूर सर्च कर लीजिएगा, है ना, कहीं से भी पढ़िए, आप पढ़िए, किताब में पढ़ लीजिए, जहां लगे वहां पढ़ लीजिए। चलिए अगला प्रश्न है, उपर्युक्त में से प्राणायाम का प्रकार कौन सा नहीं है? प्राणायाम का प्रकार कौन सा नहीं है भाई? अस्ते क्या प्राणायाम है, या फिर सूर्यभेदी प्राणायाम है क्या, या प्लाविनी प्राणायाम है, या फिर सभी प्राणायाम है?
तो यहाँ पूछा गया कि कौन सा नहीं है, तो याद रखिएगा जो अस्ते है, अस्ते, अस्ते ब्रह्मचर्य, कुछ याद आ रहा है? अस्ते ब्रह्मचर्य अपरिग्रह, है ना। तो याद रखिएगा सूर्यभेदी और प्लाविनी ये दोनों ही प्राणायाम के बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। सूर्यभेदी की बात करें तो सूर्यभेदी में दो जो हमारी हाथ की तर्जनी और छोटी उंगली होती है, इससे ना, जो है नाक को एक साइड से दबा करके दूसरी नाक से सांस अंदर की जाती है और मुंह के माध्यम से धीरे धीरे उस सांस को छोड़ा जाता है। और इसी प्रकार से प्लाविनी जो प्राणायाम होता है इसमें सांस को तीव्र गति से अंदर लेकर के अंदर ही रोक करके भेटना होता है, ठीक है ना। तो ये दो प्रकार के, तो ये तो आपके प्राणायाम हो जाते हैं, लेकिन जो अस्ते है ये प्राणायाम का भाग नहीं है, इसलिए ऑप्शन एस इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 21 जून 2023 को, कब? 21 जून 2023 को कौन सा हमने, कौन सा अंतरराष्ट्रीय योग दिवस मनाया था? कौन सा? आठवां, नौवां, सातवां या पांचवा? एग्जैक्टली नौवां योग दिवस, ठीक है ना, यो नौवां अंतरराष्ट्रीय योग दिवस। और अगर इस योग दिवस की थीम के बारे में आपसे पूछा जाए कि इस योग दिवस की 2023 वाले योग दिवस की थीम क्या थी, तो याद रखिएगा वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग। क्या थी थीम का नाम, क्या था? वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग। और थीम पर लेकर के कई बार प्रश्न पूछे गए हैं, याद रखिएगा। सिर्फ BA नहीं बल्कि यूपीएससी तक के सवालों में जो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं थीम को रिलेटेड, ठीक है ना। अगला प्रश्न लेते हैं, प्राणायाम के कितने प्रकार है? प्राणायाम के कितने प्रकार है, किसके अनुसार? महर्षि पतंजलि के अनुसार। आठ, नौ, चार या पांच, ये एक तो बस यूं ही आ गए पीछे पीछे, ठीक है ना। आठ प्रकार प्राणायाम के बताए गए हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही हमने बात की थी। यम से शुरू होकर के समाधि पर समाप्त हो जाते हैं, ठीक है ना। तो प्राणायाम के, इसके प्राणायाम के अगर हम पतंजलि के अनुसार बात करते हैं प्राणायाम के प्रकारों की, तो सूर्य भेदन जो अभी अभी हमने देखा था, उज्जाई, उज्जाई, शीतकारी, शीतली, भस्त्रिका, भ्रामरी, मूर्छा और प्लाविनी, ये आठ प्रकार बताए गए हैं किसके? प्राणायाम के। याद रखिएगा प्राणायाम के ये आठ प्रकार बताए गए थे। नेति क्रिया किससे संबंधित है? नेति क्रिया पेट से, पैर से, कान से या नाक से? तो जी हाँ, नेति जो क्रिया होती है ये नाक से संबंधित होती है, नाक की मांसपेशियों की सफाई करने के लिए यह क्रिया की जाती है, ठीक है ना। नेति क्रिया ये नासिका मार्ग को साफ करने के लिए या करने की एक सफाई प्रक्रिया हम इसको कह सकते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं, समाधि से पहले की अवस्था को क्या कहते हैं? समाधि से जस्ट पहले की अवस्था कौन सी होती है? स्नान, सूर्य नमस्कार, ध्यान या फिर धारण? तो याद रहे समाधि से जस्ट पहले की जो क्रिया होती है वह हो, जो अवस्था होती है वह होती है ध्यान, मतलब ध्यान के बाद ही व्यक्ति समाधि तक पहुंचता है। क्लियर है? चलिए तो जब व्यक्ति प्राणायाम प्रत्याहार को साधते हुए, प्राणायाम और प्रत्याहार को साधते हुए धारणा व ध्यान का अभ्यास पूरा कर लेता है, तब वह समाधि के योग्य बन जाता है। ध्यान की वह अवस्था जब व्यक्ति ईश्वर या आराध्य में एकाकार हो जाता है, वही अवस्था समाधि कहलाती है। अगला प्रश्न है, आसनों का राजा किसे कहा जाता है? आसन का राजा किसे कहा जाता है? जैसे फल के राजा को फल के राजा को किसे कहते हैं? कौन से फल को कहते हैं हम? फलों के राजा किसको कहते हैं? आम को। उसी तरह से आसनों का राजा कौन होता है? वीरासन, भुजासन, शीर्षासन या कोई नहीं? याद रखिएगा शीर्षासन। कौन सा? शीर्षासन। कैसे किया जाता है भाई? तो ये शीर्षासन, जैसा कि नाम से ही आप समझ पा रहे हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न लेते हैं, आसन करने का सबसे अच्छा समय कौन सा है? सुबह का या शाम को? तो दोनों ही बहुत अच्छे समय है आसन करने के। आ और बा दोनों सही है, लेकिन खाली पेट। याद रखिएगा एक आसन को छोड़कर के बाकी सारे आसन जो भी होते हैं सब खाली पेट किए जाते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न, पतंजलि योग सूत्र किसने लिखा था? पतंजलि योग सूत्र, पतंजलि योग सूत्र किसने लिखा था? चाणक्य ने, पतंजलि ने, आ और बा दोनों ने या कोई नहीं? तो दोस्तों पतंजलि ने लिखा था। कई बार मैं बता चुका हूं आप लोगों को। प्राणायाम की अवस्थाएं कौन कौन सी होती है? सांस को अंदर खींचना प्राणायाम है, सांस को बाहर निकालना प्राणायाम है, सांस को अंदर रोक के रखना प्राणायाम है, या फिर सभी? तो एग्जैक्टली ये सभी हमारे सही आंसर हो जाएंगे। सांस को अंदर रोकना, लेना, छोड़ना, है ना, ये सभी प्राणायाम के ही भाग हैं। चलिए अगले प्रश्न पर मूव करते हैं। पतंजलि ने योग की कितनी अवस्थाओं का वर्णन किया है? योग की कितनी अवस्थाएं बताइए? दस, पांच, आठ या तीन? तो अभी अभी पढ़ा था हमने, आठ अवस्थाओं का वर्णन उन्होंने किया था, ठीक है ना। आठ अवस्थाओं का कहां से स्टार्ट होती है दोस्तों? यम से शुरू होती है, कहां तक पहुंच जाती है? समाधि तक। तो ये आठ अवस्थाएं यम से शुरू होकर के वो समाधि तक पहुंच जाती है। यही आठ क्रियाएं हैं या ये आठ अवस्थाएं हैं किसकी? योग की। जब पीडीएफ डाउनलोड करेंगे आप लोग तो आसानी से इसका रिवीजन लगाते रहिएगा और इसको अच्छे से एक एक क्रियाओं, एक एक अवस्थाओं को आप लोग अगर याद कर लेते हैं तो मान के चलिएगा कोई सा भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा, और कर लेना चाहिए, दो पांच मिनट तो लगते हैं मात्र, ठीक है ना। तो निम्न में से कौन, निम्न में से योग का जन्मदाता देश कौन सा है? रिपीट क्वेश्चन हुआ है, ठीक है ना, रिपीट हुआ है, भारत है। अगला प्रश्न लेते हैं, योग की आत्मा किसे कहा जाता है? योग की आत्मा क्या सूर्य नमस्कार को, प्राणायाम को, अनुलोम विलोम को या ताड़ासन को? तो याद रखिएगा योग की जो आत्मा है वही प्राणायाम कहलाती है, प्राणायाम ही योग की आत्मा है, ठीक है ना। योग की आत्मा सांस को नियंत्रित करना ही प्राणायाम का पहला कदम होता है, सांसों को नियंत्रण करना। जब सांसें नियंत्रित होती है तो शरीर और आत्मा दोनों नियंत्रित होना प्रारंभ हो जाती है। अगला प्रश्न लेते हैं, सांसों पर नियंत्रण रखने की क्रिया को क्या कहते हैं? सूर्य नमस्कार, प्राणायाम, अनुलोम विलोम या ताड़ासन? तो अभी बताया मैंने आपको, ठीक है ना, प्राणायाम।
क्लियर है? डिस्क्रिप्शन भी अच्छी खासी लिखी हुई है, पढ़ लीजिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है, ध्यान क्या है? ध्यान क्या है? मन को शांत करना या आत्मा से जुड़ना, या फिर और व दोनों, या फिर कोई नहीं? तो ऑप्शन सा हमारा सही आंसर हो जाएगा। मन को शांत करना और आत्मा से जुड़ना ही क्या है? ध्यान है। क्योंकि ध्यान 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 कहां से? योग। और योग की उत्पत्ति कहां से हुई है? संस्कृत के युज धातु से। उसका मतलब क्या होता है? जोड़ना, ठीक है ना। तो आत्मा से जोड़ना, किसको? ईश्वर को। क्लियर है? ऑप्शन सा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं और आखिरी प्रश्न है आपका कि योग के द्वारा किसे नियंत्रित किया जा सकता है? योग के द्वारा किसको नियंत्रित किया जा सकता है? मन को, शरीर को, दोनों को, या कोई नहीं? तो दोनों को ही योग के माध्यम से हम मन और शरीर दोनों को ही नियंत्रित कर सकते हैं, इसलिए ऑप्शन सा सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज की सीरीज होती है कंप्लीट, और अगले सेशन में अर्थात कि लेक्चर नंबर सेवन में हम फिर से डिस्कस करेंगे आठ में से लास्ट सेकंड लास्ट पार्ट अर्थात कि पार्ट नंबर सेवन पर हम डिस्कस करेंगे, जिसमें फिर से तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों पर हम चर्चा करेंगे। तीस फिर से महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर के आएंगे जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। क्लियर है? चलिए, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों का सपोर्ट इस तरह बना रहेगा कि आपकी डिमांड जब तक नहीं आएगी मैं सेशन को प्रारंभ नहीं करूंगा। अभी अभी 3rd ईयर में मैंने राजनीति विज्ञान का एक पार्ट स्टार्ट किया है, स्टेट पॉलिटिक्स इन इंडिया वाले को, लेकिन मैं अभी देख रहा हूं सिर्फ दो सेशन ही वहां पर हुए हैं। आप लोगों का सपोर्ट वहां बहुत कम मिल रहा है, आप लोग बहुत कम लोग जुड़े हुए हैं उससे, तो मुझे नहीं लगता कि वो आगे तक सर्वाइव कर पाएगी वो क्लासेस। हो सकता है बीच में ही उसको होल्ड करना पड़ सकता है, रोकना रोकना पड़ सकता है। लेकिन हाँ, अगर आप लोग का, का सपोर्ट बना रहेगा, अच्छे खासे लोग उसको ज्वाइन करते रहेंगे, तो मैं उस सब्जेक्ट को कंटिन्यू करता रहूंगा। जैसे कि तुरंत वापस मैं आपके डिमांड पर जस्ट एक कमेंट पर ही मैं आपको व्यक्तित्व विकास वाले सब्जेक्ट को फिर से मैंने कंटिन्यू कर दिया है। इतने दिनों के गैप के बाद फिर से कंटिन्यू कर दिया सिर्फ एक कमेंट के माध्यम से ही। तो मैं आप लोगों की जो रिक्वेस्ट होती है, जो डिमांड होती है ना, उसको फुलफिल फुलफिल जरूर करता हूं। और जो सेशन मैंने स्टार्ट किया है स्टेट पॉलिटिक्स इन इंडिया वाले को, है ना, भारत में राज्यों की राजनीति वाला जो सब्जेक्ट मैंने स्टार्ट किया है राजनीति विज्ञान का, वो भी मैंने सिर्फ एक कमेंट के माध्यम से ही किया है। लेकिन देख पा रहा हूं मैं वहां पर कि बहुत कम बच्चों का इंटरेस्ट है उसमें, तो ऐसा नहीं चल पाएगा, ठीक है ना, क्योंकि हमारी मेहनत तो प्रॉपर लगती है, उतनी ही लगती है। अगर आप लोग हजार लोग को क्वांटिटी में देखते हो तब भी उतनी ही मेहनत लगती है, और कोई अगर दस बीस लोग देखते हैं तब भी हमारी उतनी मेहनत लगती है। तो थोड़ा सा यार शेयर करें या फिर क्वांटिटी बढ़ाए वहां पर, ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे, लगे कि यार हाँ सब्जेक्ट का फायदा मैक्सिमम स्टूडेंट उठा पा रहे हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। Thank you, thank you so much.